नमस्कार स्वागत है आपका प्राइम 36 गड़ में मैं हूँ आपके साथ ईशा भारगव तो रुख करते हैं 36 गड़ की बड़ी खबरों की ओर भाचपा अनसुच जन जाती मोर्चा बस्तर के द्वारा तेंदू पत्ता खरीदी केंद्रों में जन चोपाल का आयजन किया गया और भुपेश भगेल सरकार में पहले से मिलने वाली सुविधाओं से वंचित करने और हितगराही के साथ सोशन करने जैसे विशियों पर चर्चा की गई मोर्चा जिला ध्यक्ष ने कहा कि पहले भाजबा सरकार के द्वारा 15 दिन खरीदी की जाती थी और बोनस जीमा वीमा स्टाइपन चरन पादुका साड़ी जैसे अनेक महतपूर योजना चलाई जाती थी अब इन सब विशियों को लेकर भाजबान सूचित जन जाती मोर्चा जन चोपाल के माधियम से जन जागरन कर रही है बोनस जीमा भी टोटल बंद कर दिया गया है साथ में बीमा बच्चों को इस्टाइपन भी दिया जाता था नगरिय प्रिशाशन विकास और श्रम मंत्री डॉक्टर शिफ कुमार डहरिया दौरे पर सूरजपुर पहुँचे जहां साहु समाज ने आयुजित कारीकरaff में शरकत कर माता कर्मा धरमशाला भवन का पूमी पुजन किया वह उन्होंने इस थानी कारीकरताओं से मुलाकात भी की ऐसे में मीडिया से चर्चा करते हुए उन्होंने बताया कि कॉंग्रेस के सरकार में सभी जिलों में विकास हुआ है मही सरकुजा में कॉंग्रेस गुटबाजी के सवाल पर उन्होंने कहा कि प्रदेश में सिर्फ एक गुट है जो सभी के साथ के लिए काम करती है महीं बजरंगदल के बैन करने के सवाल पर उन्होंने कहा कि कोई भी उबद्रवियों के साथ मिलकर गलत करेगा तो उस पर कारवाई होनी चाहिए इस दिशा में हम लोग सरकार काम कर रही है किसानों के संबंद में और अन्य समस्या हैं जो उनका समय पर निराकरन हो इसलिए आज कलेक्टरेट में में मेटिंग भी ले रहा हूं कलेक्टर और हमारे अधिकारियों से हमारे विदायक गन भी रहेंगे उसमें वही जगदलपुर में केंद्री रेल मंत्री अश्वनी वैश्णव ने रावगाट रेलवे लाइन के शीग्र निर्मान के लिए सहमती दे दी है दिल्ली में केंद्री रेल मंत्री से मुलाकात की जिसके बाद 140 किलो मीटर लंबी रावगाट रेलवे लाइन के जल्द निर्मान के लिए मनजूरी मिल गई अब दोनों तरफ से रेलवे लाइन का निर्मान किया जाएगा साथी केंद्रिय रेल मंत्री ने इस सिलसले में डीपी आर जुलाई 2023 तक करने का अस्वाशन दिया है। उस रेलवे लाइन के लिए जो डीपी आर बनाने की बात है। उस डीपी आर बनाने को उन्होंने जुलाई तक पूरा करने का आस्वाशन दिया है। उसके साथ हमने एक और भी बात रखी जिसको उन्होंने अपनी स्विक्रिटी परदान की है। वो है धंतरी से का कोंड़ा गांख के वे जगदलपूर रेल लाइन का सर्वें। वही बस्तर में सांसत दीपक बैज और चित्रकूट विधायक राजमन बेंजाम ने मुरिया विद्रो के जन्नायक जाड़ा सिरहा के 147 वे दिवस पर अथिती के रूप में शिर्कत की। इस मौके पर दोनों कैसलूर चौक पर विधिवत पूजा अर्चना कर जाड़ा सिरहा की मूर्ती स्थापित कर आयोजित सभा में शामिल हुए। सांसे दीपक बैज ने आयोजित सभा को संबोधित करते हुए कहा कि विद्रो में बस्तर की आदिम संस्कृती की रक्षा, जल, जंगल, जमीन की सुरक्षा, सामाजिक रीती नीतियों के सरक्षन और अंग्रेजों से मिले सामंत वादियों द्वारा किये जा रहे सोशन के व वीर गती को प्राप्थ हुए, उनकी ये वीर गती को युगोद युगोद तक याद रखा जाएगा। और बस्तर के अनुविभागिये दंडा अधिकारी ओम प्रकाश्वर्मा सहित विभिन विभागों के जिलास्तरी अधिकारी उपस्तित रहे। मुख्यमंतरी भुपेश भगेल ने गड़बो नवा 36 गड़ की तरज पर जगदलपूर को सवाडने की जो परिकल्पना की है उसे साकार किया जा रहा है। सिकड़ी में शहर के रियासत कालीन तालाब दलपत सागर को सरक्षन समवर्धन किया जा रहा है। दलपत सागर के उत्तरी किनारे पर धरमपुरा मार्ग को चोड़ा किया जा रहा है जिससे अब आवा गमन में सुगमता के साथ समय की बचत हो रही है। वही जगदलपूर में बुद्ध पूर्णिमा के अफसर पर वैलू वन बुद्ध विहार में आयोजित कारिकरम में विधायक जगदलपूर एवं संसदिय सचेव रेकचन जैन शामिल हुए और समाज में उत्करष्ट कारिक करने वाले यूवक यूवितियों को सम्मानित क इस अफसर पर उपस्थित लोगों को संबोधित करते हुए विधायक जगदलपूर और संसदिय सचेव रेकचन जैन ने कहा कि भगवान बुद्ध का जीवन हमें सत्य और अहिंसा के मार्ग पर चलने की प्रेणना देता है भगवान बुद्ध ने सत्य अहिंसा करुणा का मार्ग दिखा कर हमें सिखाया कि घ्रणा को सिर्फ प्रेम से समाप्त किया जा सकता है बस्तर जिले की कावन गाउं में ट्रेक्टर पलट जाने से दो बच्चों की मौत हो गई है दुरगटना में तीन लोग घायल हो गए जिने उपचार के लिए भानपुरी सिवल अस्पत साल आया गया प्रात्मिक उपचार के बाद घायलों को मेडिकल कॉलेज जग्दलपुर भी रिफर कर दिया गया है मरतक बच्चों की उम्र 6 और 7 साल बताई जा रही है वही सूरजपुर में एक अग्यात वेक्ति का शव वोरी में मिलने से हरकम मच गया है सुचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुच गई है और संदिक्द होने पर विश्रामपुर पुलिस हत्या की आशंका को लेकर संदेहियों से पूचताज भी कर रही है इसी बीच पता चला कि मृतक शराब का आधी था और गाउ के ही एक महिला से मृतक का प्रेम संबन्द चल रहा था मृतक और प्रेमी का साथ में शराब पी रहे थे इसी बीच एक यूवक आकर विवाद करने लगा और विवाद इतना बढ़ गया कि दोनों ने मिलकर यूवक की हत्या कर गला दबाकर लाश बोरे में फिक दी हत्या का अपराद दर्च कर दोनों आरोपियों को न्याइक रिमांड में भेज दिया गया है एक मिलतक का साथ कोख़ी में पड़ा है सूचना पाकर हमलाई स्टाप के मौँके पर जाकर सोहनी रिक्षण किया कि दवान भाय गया कि मौझा सुमार शाय का गला दबाकर द्थ्या कर दिया गया है सूचना पर अपरात पंजी बत्तर व्येचना की डिवरां अरोपियों सुंदर एस सुमार शाय को भग मैं दोनों के दौरा प्रेम संबंत की बास कुले कर दिया है वही सुरजपुर में कॉंग्रेस की गुटबाजी थमने का नाम नहीं ले रही है जा एक और बिहारपुर ब्लॉग के 72 कारिकरताओं और पदाधिकारियों ने विधायक और संसदी सचिव मंतरी पारसनात राजवाडे पर गंभीर आरोप लगाते हुए अपना स्तीफा कैबि मंतरी शिव डहरिया और संगठन को सौब दिया है महीं दूसरी और विधायक पारसनात राजवाडे ने प्रेस को संबोधित करते हुए बताया कि बिहार पर ब्लॉग की कारिकारणी भंग की जा चुकी है और वरतमान में कोई भी पदाधिकारी नहीं है जो लोग आरोप ल दिया गया था कि आप यहां तक देखवाल करोगे जुरस्त अंचल होने के करण वहां पर अधिकीत रूप से कोई बलाग भुशित ना पाटी संगठन से है ना राजोस से है वहां का बलाग मुख्याले वास्तों में उड़गी है चतिस गाड की खबरों में फिलाल इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे ये प्राइम टीवी नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार